नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। खबर मध्यप्रदेश देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ जया शर्मा। शुरुआत सबसे पहले बड़ी खबर से करते हैं। पूर्व मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan के निवास मुख्यमंत्री mohan yadav पहुंचे हैं। ये बड़ी खबर है इस वक्त की। शिवराज सिंह चौहान से मुलाकात करने के लिए mohan yadav पहुंचे। इस दौरान शिवराज सिंह ने भी गुलदस्ता देकर मुख्यमंत्री का स्वागत किया है। शिवराज सिंह चौहान को दरअसल विदिशा सीट से प्रत्याशी पार्टी ने बनाया। लोकसभा क्षेत्र से वो चुनावी मैदान में एक बार फिर नजर आएंगे। तो ऐसे में पार्टी प्रत्याशियों के नामों के ऐलान के बाद मुख्यमंत्री डॉक्टर mohan yadav पहुंचे हैं निवास पर। तस्वीरें देख रहे हैं आप और ये सीधी तस्वीरें हैं इस वक्त, यानी कि पूर्व मुख्यमंत्री के निवास पर अभी भी डॉक्टर mohan yadav की मौजूदगी है। दरअसल बातचीत का सिलसिला इस वक्त चल रहा है और पहली बार नहीं है, आ, मुख्यमंत्री पद ग्रहण करने के बाद से लगातार डॉक्टर mohan yadav shivraj singh chouhan से मुलाकात करते रहे हैं, बातचीत हमेशा होती रही और एक तरह से आप ये समझ सकते हैं कि सीनियर लीडर हैं बीजेपी के shivraj singh chouhan, तो उनसे प्रदेश के विकास को लेकर और क्या कुछ काम किए जा सकते हैं उस बारे में हमेशा बातचीत होती रही। लेकिन आज का मौका बेहद खास है, आज का मौका बहुत अलग है क्योंकि पार्टी ने एक सौ पंचानवे सीटों पर प्रत्याशियों के नामों का ऐलान किया है, जिसमें मध्यप्रदेश की चौबीस सीटें भी शामिल हैं और विदिशा सीट से एक बार फिर से आपको चुनावी मैदान में नजर आएंगे पूर्व मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan। तस्वीर आप देख सकते हैं। लाडली बहना योजना जिन्होंने शुरू की, आज उन बहनों के साथ है प्रदेश के मुखिया। भले ही और कुछ कहेंगे, मीडिया भी वहां पर मौजूद है, बातचीत होगी।
प्रधानमंत्री जी देश और मध्यप्रदेश की जनता के दिल में हैं, उनके आशीर्वाद से और हमारे लोकप्रिय मुख्यमंत्री मोहन जी के नेतृत्व में, प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा जी के नेतृत्व में मध्यप्रदेश में सभी उनतीस सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतेगी। हम सब मिलके चुनाव लड़ेंगे। फिर एक बार मोदी सरकार, अब की बार चार सौ पार, उसके लिए मध्यप्रदेश में उनतीस की उनतीस सीटें जीतना है। तो हम सब प्रचार के काम में जुटेंगे। हम लोगों ने विचार विमर्श किया है कि कैसे सभी सीटों पर प्रभावी ढंग से भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़े और अब तेजी से भिड़ेंगे और सब उनतीस की उनतीस सीटें हम जीतेंगे। मोहन जी के नेतृत्व में सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है, उसका निश्चित तौर पर जबरदस्त लाभ भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा और वी डी शर्मा जी के नेतृत्व में संगठन भी बहुत प्रभावी ढंग से काम कर रहा है। और मैं एक कार्यकर्ता के नाते पूरी ताकत से अपनी इस पूरी टीम के साथ जुट के सभी उनतीस सीटें जीतने में हम लोग जी जान लगा।